स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 21 नवंबर 2023 है और दिन है ट्यूसडे का। सिंह राशि वालों की चर्चा करेंगे कि सिंह राशि वालों को आज कहाँ रखनी है सावधानी और क्या विशेष काम करना है। देखिए, गोचर कुंडली के अंदर आज एक विशेष त्यौहार है आंवला नवमी का, और कार्तिक शुक्ल पक्ष की मंगलवार को ये आंवला नवमी पड़ रही है। साथ ही साथ पंचक भी है आज पूरे दिन। <clears throat> गंगा स्नान का भी आज महत्व होता है। जो भी व्यक्ति आज गंगा स्नान करता है या गंगा के जल से घर में स्नान करता है उसको बहुत ही फायदा होता है। पंचक है इसलिए आज छत डलवाना और लकड़ी का काम करवाना और बेड लेके आना वर्जित है। आंवला नवमी के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है, जिसकी पूजा की विधि का चैन पूरा वीडियो मैंने चैनल पर डाल रखा है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। चंद्रमा चल रहे हैं कुंभ राशि में और नक्षत्र चल रहा है शतभिषा। शतभिषा नक्षत्र राहु का है। राहु के नक्षत्र में जब भी चंद्रमा आते हैं मानसिक परेशानी देते हैं, तो सभी राशियों को आज ध्यान रखना है। आंवला नवमी की पूजा का जो विधान है वो ये है कि आज माँ लक्ष्मी का निवास आंवले वृक्ष के अंदर होता है, इसलिए आज आंवले का सेवन नहीं करना चाहिए। आंवले का दान करना आज बहुत ही शुभ होता है। साथ ही साथ गर्म कपड़े का दान भी शुभ होता है। आंवला नवमी की पूजा माँ लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए की जाती है, तो माँ लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए आज आप अवश्य ही आंवले वृक्ष के नीचे जाके और वहाँ कुछ न कुछ भोजन करें और आंवले के वृक्ष की पूजा करें धूप दीप जलाकर। पूजा का समय है दस बज के तेईस मिनट से स्टार्ट होके एक बजे एक बजे तक। इसके मध्य मध्य आप आंवले वृक्ष के जड़ में दीपक धूप लगा के माँ लक्ष्मी को अपने घर आने का निमंत्रण अवश्य ही दे। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं तो आज आपके लिए दिन अच्छा नहीं है। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य सिंह राशि वालों को आज करने से बचना चाहिए। फिर भी अगर जरूरी हो तो दो बज के सत्रह मिनट से तीन बज के थर्टी एट मिनट के टाइम को टाल करके आप करिए और बढ़िया होगा आप इलेवन फोर्टी नाइन से ट्वेल्व ट्वेंटी फोर के अभिजीत मुहूर्त में ये महत्वपूर्ण कार्य करें। दिन आपके लिए इसलिए बढ़िया है कि कोई अच्छी खबर, कोई अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है। इस हिसाब से दिन बढ़िया है, परंतु फिर भी आपको हर कार्य को सोच समझ के करना है। हर कार्य को करने से पूर्व आप ये देखें कि आज ये कार्य करना भी चाहिए या नहीं, क्योंकि आज महत्वपूर्ण कार्यों को आज आप टाल के चलें। कोई कठिन कार्य है उसको आप आज हाथ बिल्कुल न लगाएं। सामान्य कार्य, सामान्य दिनचर्या के जो कार्य हैं उनको ही चलते रहने दें। हल्का रखें दिमाग को और मन को भी आप शांत रखें। वर्क प्लेस पे अपोजिट जेंडर से आपको सहयोग मिलेगा और अगर आपका कार्य क्षेत्र राजनीति में है तो आपको विरोध का सामना सिंह राशि वालों को करना पड़ सकता है।
आज देखा जाए तो सिंह राशि वालों के लिए ग्रह स्थिति इस प्रकार की बन रही है कि घर परिवार में अगर आप रहते हैं तो आपको सुकून शांति का एहसास नहीं होगा, क्योंकि ये चंद्रमा जो चल रहे हैं कुंभ राशि में चल रहे हैं। कुंभ राशि पड़ती है आपके सातवें घर के अंदर। सातवां घर होता है हमारे वैवाहिक जीवन का, हमारे बिजनेस पार्टनर का और हमारे करंट करेंसी का भी यही भाव है। यहाँ पे चंद्रमा चल रहा है राहु के नक्षत्र में, तो मानसिक परेशानी आपको रिश्तों के अंदर देखने को मिलेगी। ग्रह कलह की प्रबल संभावना बनी हुई है। परिवार में बहस विवाद हो सकता है, उससे आप बच के चलें। अगर आप गृहिणी हैं, स्त्री हैं, फीमेल है, तो आपको अपनी वाणी पे संयम रखना चाहिए। हालांकि आज आप काफ़ी कूटनीति से बात करेंगे और आपकी वाणी में भी मधुरता रहेगी, परंतु फिर भी कोई बात आपको चुभ सकती है या आपकी बात को लोग गलत समझे तो आप एकदम से आवेश में भी आ सकते हैं। तो क्रोध में बात करने से आपके काम बिगड़ सकते हैं, विशेष करके रिश्ते, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। वैसे भी सिंह राशि वालों के जब भी सप्तम घर में चंद्रमा आता है प्रॉब्लम देता है, और ये तो राहु के साथ है, तो ग्रहण दोष का निर्माण आपके रिश्तों के अंदर हो रहा है, इसका आप ध्यान रखें। बिजनेस पार्टनर है तो बिजनेस पार्टनर से भी आप मतभेद को भुला करके आगे बढ़ें। किसी भी तरह का अगर कोई मतभेद चल रहा है तो उसे आज आप उठाएं नहीं, क्योंकि वह आपको परेशानी हो सकती है। तो बिजनेस पार्टनर और व्यापारिक पार्टनर हैं, उनसे आप बच के चलें। सामान्य दिनचर्या के काम करें। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन अपने व्यापार में लेना चाहते हैं तो न लें। हालांकि इन्वेस्टमेंट के हिसाब से दिन आज का ठीक है। जो लोग शेयर सट्टा लॉटरी में इन्वेस्टमेंट करते हैं उनके लिए दिन बढ़िया है, परंतु फिर भी आप अपने रिस्क पे ही ये कार्य करें, क्योंकि इसमें जन्म कुंडली के अंदर राहु की स्थिति बहुत ही महत्वपूर्ण रहती है। तो हर व्यक्ति के लिए शेयर बाजार वैसे भी सूट नहीं करता है। सेवेंथ भाव में चंद्रमा चल रहे हैं, इस कारण से आपको जमीन जायदाद से रिलेटेड कार्यों में लाभ होएगा। अगर आप वकील हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन है, और अगर आप इंश्योरेंस या बैंकिंग क्षेत्र में कार्यरत हैं तो आपके लिए दिन अच्छा है। टूर, ट्रैवल, शिपिंग, ट्रांसपोर्ट वालों को शाम को अच्छा फ़ायदा मुनाफा देखने को मिलेगा। प्रशासन से जुड़े हुए हैं तो भी आपके लिए दिन बढ़िया है। रिसर्च में गहन विद्या स्टूडेंट्स हैं तो दिन आपके लिए अच्छा बेहतर परिणाम देता हुआ दिखाई दे रहा है। परिवार में रहते हैं तो कुटुंब परिवार से मतभेद की स्थिति निर्मित हो रही है, उनको आप टाल के चलें, यही आपके लिए बढ़िया रहेगा। वाणी आपकी मधुर है, वाणी की मधुरता बनाए रखें, क्रोध से आप बच करके चलें। आज गंगा स्नान का भी बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण दिन है। आज आप अपने जो भी स्नान का जल है उसमें गंगा जल मिश्रित करके अवश्य ही स्नान करें, इससे आपको फायदा होगा, मानसिक रूप से शांति भी रहेगी। शिवलिंग के ऊपर भी आप जल और गंगा जल मिश्रित करके चढ़ाएं तो भी आपके कई कार्य बनते हुए नजर आएंगे भविष्य के अंदर। पंचक पूरे दिन चल रहे हैं, इसलिए आप लकड़ी का काम बिल्कुल भी न कराएं।
छत डलवाना भी पंचक के अंदर वर्जित कहा गया है। हृदय रोगी सिंह राशि वालों वाले हैं या हृदय में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो आज आपको सावधान रहना चाहिए। अपने खान पान पे पूरा नियंत्रण रखें। साथ ही साथ अगर आप रिलेशन में हैं तो आपको अपने दिल को मजबूत बना के चलना चाहिए, क्योंकि हृदय और दिल का संबंध सीधा हमारे चौथे भाव से हो रहा है और चौथे भाव में आपके मंगल की राशि है। इस कारण से आज आप थोड़े से सावधानी के साथ चलें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान आज रखना पड़ेगा, वहाँ भी थोड़ी सी परेशानी है और वाहन को बहुत ही सावधानी के साथ चलाना है। सबसे महत्वपूर्ण सावधानी आपको रिश्तों के अंदर ही रखनी है। बाकी कार्य क्षेत्र पे, वर्क प्लेस पे, व्यापार स्थल पे आपका दिन फिर भी काफ़ी सपोर्टिव रहेगा और आपको लोगों का सपोर्ट भी मिलेगा। तो दिन आपके लिए कई मामलों में अच्छी चीज़ें लेके आ रहा है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। आठ बज के एक बजे के बाद रात्रि ये चंद्रमा चले जाएंगे पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में, जो कि होता है गुरु का। तो आठ बजे तक दिन को संभाल के रखें। आठ बजे के बाद आपके लिए सही है दिन, परंतु फिर भी वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम आपके आठ बजे के बाद भी रह सकती है। क्या उपाय करें सिंह राशि वाले कि दिन को बेहतर तरीके से व्यतीत कर लें? उपाय की चर्चा कर रहे हैं, उससे पूर्व आपसे विनम्र अनुरोध है कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और कमेंट में जय श्री राम, जय माँ लक्ष्मी अवश्य ही लिखिए। आज आंवला नवमी का विशेष पर्व है। माँ लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए आप माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करें दोपहर में, जो टाइमिंग मैंने स्टार्टिंग में बताया है उसके हिसाब से, और शाम को माँ लक्ष्मी के मंदिर में दीपक अवश्य ही लगाएं अपने घर के अंदर। और हनुमान आराधना अवश्य करें। आज हनुमान चालीसा के तीन पाठ करके ही घर से निकले, इससे आपको यात्रा में परेशानी नहीं नहीं होएगी और यात्रा भी आपकी सुखद होएगी। साथ ही साथ सफ़ेद रंग का चुनाव करें, क्योंकि राहु के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं, इसलिए काले और नीले रंग से परहेज रखें, वरना ये राहु जागृत हो जाएगा और आपके लिए परेशानी क्रिएट करेगा चंद्रमा को परेशान करके। तो जितना हो सके अपने चंद्रमा को मजबूत बनाएं, सफ़ेद चमकीले रंग का चुनाव करें और मनोबल शांत रखें और मजबूत रखें। तो ये था सिंह राशि वालों का दैनिक राशिफल। बने रहिए चैनल पे और वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे। धन्यवाद।